And welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे Hindustan Copper लिमिटेड के बारे में। So guys, Hindustan Copper limited में अगर देखा जाए तो स्टॉक में एक कंटिन्यूसली एक रैली हमें देखने को मिल रही है। एक कंसिस्टेंट प्रॉफिट स्टॉक हमें कमा कर दे रहा है डे बाय डे। और देखा जाए रिजल्ट्स इसके अच्छे रहे थे और स्टॉक अगर देखा गाइस तो तगड़ा पैसा कमा कर ये देने वाला है। तो बिग टारगेट आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे Hindustan Copper को लेकर। साथ ही लेवल देखकर गाइस आप चौंक जाओगे, इतने बेहतरीन लेवल्स इसमें बन रहे हैं। बट देखा जाए तो हर चीज़ को समझना ज़रूरी है, तभी आप इसके लेवल्स को समझ पाओगे। सो गाइस, Hindustan Copper काफ़ी एक दमदार शेयर साबित होगा और आने वाले टाइम में इसका ही यहाँ पर बिल्कुल आने वाले टाइम में इसका नाम चलने वाला है Hindustan Copper का। तो तगड़ा पैसा कमा कर देगा गाइस, तो क्यों ये तगड़ा पैसा कमा कर कैसे देने वाला है, तो इस वीडियो में हम बात करेंगे। सो वीडियो स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो गाइस करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं Hindustan Copper के ऊपर। तो गाइस बात कर रहे हैं Hindustan Copper एलटीडी के बारे में। Hindustan Copper एलटीडी यहाँ पर अगर देखा जाए तो किस पर्टिकुलर लेवल पे ट्रेड कर रहा है, तो देखो तो एक सौ उन्नीस रुपये नब्बे पैसे के प्राइस पे स्टॉक ने आज दी है क्लोजिंग। दो रुपये पच्चीस पैसे तक की स्टॉक में एक बढ़त हमें देखने को मिली है। 1.91% के हिसाब से कंटिन्यू एक बढ़त इसमें देखने को हमें मिल रही है। सो, ऐसा ही अगर स्टॉक बढ़ता रहा तो बिल्कुल आने वाले टाइम में तगड़े रिटर्न ये देगा ही देगा। सो, प्राइस की बात कर ली, अब बात करते हैं इसके लेवल्स की। लेवल्स को अगर देखा जाए तो इस पर्टिकुलर लेवल से स्टॉक में एक अच्छा एक मोमेंटम चल रहा था, फिर ब्रेकआउट मिलकर स्टॉक ऊपर भी गया। बट यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर कहीं ना कहीं इस लेवल में हमें लग रहा था कि रिटेस्ट करेगा और बिल्कुल रिटेस्ट करके अच्छा मोमेंटम भी स्टॉक में आया है। और हमने फिर इस लेवल को एक इंपॉर्टेंट लेवल यहाँ पर मान लिया, यहाँ पर एक ट्रेड लाइन बनाकर ट्रेड लाइन बना के बनाने के बाद स्टॉक ऊपर गया, फिर नीचे आया, इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर यहाँ पर सपोर्ट लिया। तो जैसे ही इसने इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट लिया था, मैंने वैसे ही बता दिया था कि गाइस आप बिल्कुल इसमें बाइंग की ओर जा सकते हो, क्योंकि यहाँ से स्टॉक में एक कंसिस्टेंसी आ सकती है, बिल्कुल स्टॉक बढ़त की ओर जा सकता है। और वही आपको बताऊँ तो गाइस यहाँ पर सपोर्ट लिया, यहाँ पर सपोर्ट लिया और स्टॉक देख सकते हो किस तरीके से ऊपर की ओर जाता हुआ हमें नज़र आ रहा है। लेवल था 107 या 106 रुपये के आसपास, मैंने क्लियरली बता दिया था कि बाइंग कर सकते हो। मैंने इस लेवल पे भी बताया था, मैंने इस लेवल पे बताया और काफ़ी पहले से ही हम स्टॉक को देख रहे हैं। अगर आप इस पैटर्न को भी अगर देखोगे गाइस तो आपको कुछ चीज़ें मैं यहाँ पर क्लियर कर दूँगा।
सो, यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर से स्टॉक में एक बड़ा मोमेंटम आया था और इस पर्टिकुलर लेवल पे बड़े टारगेट की बात कर रहे थे तो बड़ा टारगेट मैं पहले ही बता देता हूँ, एक सौ सत्तानवे रुपये के आसपास का टारगेट आप मान के ही चलो, शॉर्ट टर्म बेसिस का ही है। और यहाँ से स्टॉक बढ़ा, फिर नीचे आया, फिर सपोर्ट लेके ऊपर गया, फिर सपोर्ट ले रहा है, फिर ऊपर जाएगा। तो एक सपोर्ट है हमारे पास, एक तगड़ा सपोर्ट है। तो देखना होगा कि ये रैली कहाँ तक जाती है। बट गाइस कहीं ना कहीं अगर देखा जाए एक सौ चालीस रुपये तक तो स्टॉक जाएगा ही जाएगा। इस बॉक्स के अंदर काफ़ी टाइम से ट्रेड कर रहा है, जैसे इसे तोड़ देता है बिल्कुल एक तगड़ी रैली हमें देखने को मिलने वाली है। वही अगर देखें एज अ लॉन्ग टर्म के बेसिस पे स्टॉक यहाँ से नीचे की ओर आया था, इस पर्टिकुलर लेवल से आप देख सकते हो एक डाउन ट्रेंड में आना स्टार्ट हो गया, फिर ऊपर की ओर गया, फिर यहाँ पर रिजेक्शन लेके स्टॉक नीचे आया, फिर यहाँ पर स्टॉक में मिला ब्रेकआउट, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आके रिटेस्ट करके ऊपर जाने की कोशिश करेगा। तो क्या हम इसे मान सकते हैं कि एक डबल बॉटम है, ब्रेकआउट के बाद स्टॉक रिटेस्ट करके ऊपर जाएगा? तो यहाँ पर तो 300 का टारगेट भी दिखता है क्योंकि 300 के लेवल से दो बार कंसोलिडेट करके नीचे आया था। तो क्या गाइस हम इसे एक लेवल हम मान सकते हैं? तो बिल्कुल हाँ, एक टारगेट हो सकता है बट लॉन्ग टर्म का। पाँच दिन में देखोगे एक रुपये पचहत्तर पैसे तक की बढ़त है one point forty eight percent के हिसाब से। एक महीने में स्टॉक में गिरावट है nine point forty five rupees तक की, seven point thirty one percent के हिसाब से गिरा है स्टॉक। और छः महीने की अगर बात कर लें तो छः महीने में अस्सी पैसे तक स्टॉक एक बढ़ा है, zero point sixty seven percent के हिसाब से स्टॉक में बढ़त है। मार्केट कैप की बात कर लो, eleven point fifty nine thousand crore का इसका मार्केट कैप है। पी रेशियो 46.97 का है। डिविडेंड देता है स्टॉक 0.29% का। ओपन कहाँ हुआ था एक सौ सत्रह रुपये पचास पैसे के प्राइस पे स्टॉक हुआ था ओपन। हाई लगाया था एक सौ तेईस रुपये पैंतीस पैसे का और लो लगाया था एक सौ सत्रह रुपये तीस पैसे के आसपास का। और गाइस वही अगर बात करें स्टॉक में आज बिल्कुल अच्छे प्रॉफिट आए हैं। और वही अगर बात कर ले गाइस इसके फिफ्टी टू वीक्स के हाई की तो एक सौ छियानवे रुपये पचहत्तर पैसे का हाई है और एक सौ पाँच रुपये के आसपास का लो भी आपको देखने को मिल जाएगा। वही रेजिस्टेंस की बात कर लूँ तो यहाँ पर 119 का है, एक सौ बाईस रुपये का भी दिख जाएगा। और यहाँ पर पहले दो रेजिस्टेंस तो ऑलरेडी तोड़ चुका है, 123 का हाई भी लगाया है इसने आज, बट थर्ड वाला 126 का है। तो सोच सकते हो कहाँ तक स्टॉक जा सकता है। सो गाइस यहाँ पर रेजिस्टेंस देख लिए हमने और सपोर्ट लेवल्स की बात करना भूल गए हैं। सपोर्ट लेवल्स अगर देखा जाए तो एक सौ तेरह रुपये बासठ पैसे का है, सेकंड है एक सौ नौ रुपये अट्ठावन पैसे का और थर्ड एक सौ सात रुपये बत्तीस पैसे का। प्राइस परफॉर्मेंस की बात कर लें तो बिल्कुल एक कंसिस्टेंट तरीके से अपसाइड डाउन मोमेंटम है प्राइस परफॉर्मेंस में। वन वीक का देखा जाए three point three six percent यहाँ पर प्लस में है। वन मंथ की बात कर लूँ तो यहाँ पर six point zero seven percent minus में है। थ्री मंथ्स की अगर बात करें वन पॉइंट फोर्टी परसेंट यहाँ पर प्लस में है। ईयर एंड हाफ का three point eighty five percent minus में है। वन ईयर का twenty point twenty three percent minus में है और थ्री ईयर्स का one fifty four point zero three percent यहाँ पर प्लस में दिखाई दे देगा।
शेयर होल्डिंग पैटर्न हमने यहाँ पर आगे देखेंगे, बट अब बात कर लेते हैं वॉल्यूम्स की। वन करोड़ के आसपास का ट्रेड वैल्यू स्टॉक का हमें देखने को आज मिल गया है। एस्टरडे की बात करें एटी फाइव लाख का ट्रेड वैल्यू ट्वेंटी टू लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। वन वीक के एवरेज में नाइन्टी फाइव लाख का ट्रेड वैल्यू ट्वेंटी थ्री लाख का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। वही अगर बात कर ले वन मंथ के एवरेज की तो एटी एट लाख का ट्रेड वैल्यू और ट्वेंटी फाइव लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी आपको देखने को मिल जाएगा। सो ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरी की अगर बात कर ले तो यहाँ पर एक अच्छा मोमेंटम है दोनों में ही, और यहाँ पर सबसे बेहतरीन जो लेवल्स हैं वो आपको दिखेंगे कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के, जिनमें 71% जो लोग हैं वो यहाँ पर बाय कॉल दे रहे हैं। बाय करने के लिए कहा जा रहा है 71% लोग की ओर से। और यहाँ पर अगर देखा जाएगा इस तो स्टॉक में 14% लोगों की क्या कहना है, बिल्कुल यहाँ पर सेल के लिए कहना है, और 15% लोगों का यहाँ पर होल्ड के लिए भी कहना है। तो होल्ड के लिए कहा जा रहा है, कहा जा रहा है सेल के लिए, बाय के लिए, बट यहाँ पर पॉजिटिव आंकड़े ज़्यादा है, बिल्कुल 86% तक पॉजिटिव आंकड़े आपको देखने को मिल जाएंगे। रेवेन्यूज अच्छे बढ़े हैं, सत्रह सौ छियासी करोड़ का इस बार भी रिजल्ट्स अच्छे रहे हैं, और 110 करोड़ का नेट प्रॉफिट रहा है 2021 का। शेयर होल्डिंग पैटर्न में 66.14% की होल्डिंग प्रमोटर्स की है, एफआई की है सोलह पॉइंट इक्यासी प्रतिशत की, डीआई की यहाँ पर सॉरी गाइस डीआई की है सोलह पॉइंट सोलह पॉइंट इक्यासी प्रतिशत की, और एफआई की है ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी सिक्स, और पब्लिक होल्डिंग 16.79% के आसपास की दिखाई दे देगी। सो HINDUSTAN COPPER को लेकर काफ़ी कुछ बातें हम इस वीडियो में कर चुके हैं। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.